हेलो फ्रेंड्स आज हम चैप्टर वन परी में संख्याई की प्रशनावली 1.2 का फर्स्ट और सेकंड कोश्चन सोल करेंगे तो फर्स्ट कोश्चन है निमन लिखित संख्याओं को संख्या रेखा पर निरूपित कीजिए हमें इन दो संख्याओं को संख्या रेखा पर निरूपित करना है तो पहले मैं एक संख्या रेखा बना लेती हूँ तो देखिए मैंने एक संख्या रेखा ली और इसमें समान दूरी पर निशान लगाएं तो आप भी जब संख्या रेखा बनाएंगे तो आपने इन पे समान दूरी से पे निशान लगा देना है ठीक है अब देखिए साथ बटे चार एक धनातमक परी में संख्या है धनातमक मतलब प्लस की परी में संख्या है तो यह जो है शुन्य से दाई और जो है दर्शाई जाएगी संख्या रेखा पर अब देखिए मारे पास संख्या रेखा कैसी होती है ठीक है यह देखिए संख्या रेखा है यह संख्या रेखा होती है ठीक है शुन्ने से दाई और ये दाई और है शुन्ने से दाई और जो है पलस की संख्याई दिखाई जाती है और शुन्ने के बाई और जो है माइनस की संख्याई दिखाई जाती है अब सात बटे चार क्या है पलस की संग्या तो मैंने इसको जहें शुने से डाई और दर्शाय है इसलिए मैंने डाई ओ जहें अधिक जगा ले लिए है ठीक है अब देखिये हम जो है एक अकाई को उतने भागों में बाटेंगे जितनी हर में संख्या दी गई है ठीक है अब ये देखिए ये अंश है और ये क्या है हर है ठीक है तो हम एक इकाई को कितने भागों में बाटेंगे जितनी हर में संख्या दी गई है यहाँ पर हर में जो है क्या है चार है ठीक है तो हम क्या करेंगे एक इकाई को चार भागों में बाटेंगे देखे ये एक भ यहां तक हमारे पास जो है यह एक काई हो गई ठीक है और अब हम इन भागों को जो है इस प्रकार दर्शाएंगे कि इसे हम क्या लिखेंगे इसे हम लिखेंगे एक बटे चार इसे दो बटे चार इसे तीन बटे चार और इसे चार बटे चार ठीक है अब कोशन में देखें य हम जो है साथ तक जाएंगे ठीक मैं यहां से हाँ तक दूसरी हिकाई हो गई ठीक है चार भागों में बाटना था एक ही काई ये हो गई और दूसरी काई जो है ये हो गई अब हमें जो है अंश में साथ है तो हमने कहां तक जाना है साथ बटे चार तक जाना है तो देखिए, बिंदू P संख्या रेखा पर 7 बटे 4 को निरूपित करता है, अब second part क्या है, minus 5 बटे 6, इसे भी संख्या रेखा पर दर्शाना है, तो हम पहले एक संख्या रेखा बना लेते हैं, तो देखिए, मैंने एक संख्या रेखा ली, और इसमें जो है, समान दूरी प संख्या है, एक रिनात्मक परिमे संख्या है, इसके साथ माइनस लगा है, तो माइनस रिनात्मक मतलब माइनस जो है, यह परिमे संख्या है, तो यह जो है, शुन्ने से संख्या रेखा पर यह शुन्ने से किस और दर्शाई जाएगी, बाई और जो है, दर्शाई जाएगी देखे ये हमारे पास संख्या रेखा होती है ये हमने यहाँ पर शुन्ने लिया तो इसके बाई और तीक है ये शुन्ने है इसके बाई और जो है नेगरिटी मतलब कि ये रिनात्मक जो है परिमे संख्या दिखाई देगी यहां दर्शाएंगे हम इसको इसलिए मैंने जो है बाई और जगा जादा ले ली है अब देखिए क्या है हम क्या करते हैं एक इकाई को उतने भागों में बाटते हैं जितनी क्या है हर में संक्या होती है अब यहां हर में क्या है छे है तो हम इसको एक इकाई को क्या करेंगे, छे भागों में बाटेंगे, देखिए, एक भाग, दो भाग, तीन भाग हो गई, यह चार भाग, यह पांच भाग, और यह छे भाग, यहां तक क्या हो गई है, एक इकाई हो गई हमारे पास, ठीक है, यहां तक हमारे पास क्या हो गई एक इकाई अब यहाँ पर माइनस में है तो यहाँ पर क्या होगा माइनस एक बाई ओर है न यहाँ तो यहाँ क्या होगा माइनस एक तो यह हमारे पास क्या हो गई एक इकाई हो गई ठीक है अब देखिए अब तो अब यह हमने जो है छे भागों में बांट लिए अब हमें इ बटे छे, minus 4 बटे छे, फिर minus 5 बटे छे और minus 6 बटे 6, ठीक है, अब देखिए question में क्या है minus 5 बटे 6, तो हमने कहाँ पर minus 5 बटे 6 तक जाना है, अब देखिए minus 5 बटे 6 कहा है, यहाँ पर है तो यह जो है हम इसे माले थे हैं बिंदू क्या है पी है ये क्या है बिंदू पी तो हमने माइनस पांच बटे छे ही दिखाना था संख्या रेखा पर तो हमने दिखा दिया तो देखिए बिंदू पी जो है संख्या रेखा पर माइनस पांच बटे छे को निरूपित करता है ये था हमारा फर्स्ट कोशन अब स पांच बड़े ग्यारां को संख्यारेखा पर निरूपित कीजिए तो मैं इन्हें संख्यारेखा पर दर्शाना है तो मैंने ये संख्यारेखा बना ली है और इसमें मैंने समान दूरी पर निशान लगाए है अब देखिए जो हमें संख्याएं दी गई है वो क्या है माइनस में है तो हम इन्हें संख्या रेका से किस और दर्शाएंगे बाई और दर्शाएंगे देखिए ये संख्या रेका है ठीक है संख्या रेखा पर बाई और जो है माइनस की संख्याई दर्शाई जाती है तो हमने जो है बाई और जो है मैंने जादा जगा ले ली है ठीक है इस तरफ दर्शानी है मैंने जादा जगा ले ली है हम जो है एक इकाई को उतने भागों में बाटते हैं जितनी हर में संख्या दी गई है अब देखे इनके हर में क्या संख्या इसके में भी 11 है 11 और 11 है तो अब हम एक इकाई को कितने भागों में बाट लेंगे 11 भागों में बाट लेंगे तो ठीक है इनको अब हम 11 भागों में बाटते हैं तो ये 1 भाग हो गया ये 2, ये 3, ये 4, ये 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 हमने क्या है इसे 1 एक इकाई को 11 भागों में बाट लिया है तो 0 से माइनस 1 तक जो है ये एक इकाई हो गई बाई हो रहा है तो यहाँ पर क्या आएगा माइनस 1 आएगा ठीक है अब देखिए अब हम इसको किस प्रकार लिखेंगे हम इसे लिखेंगे माइनस एक बटे ग्यारा, माइनस दो बटे ग्यारा, माइनस तीन बटे ग्यारा, माइनस चार बटे ग्यारा, माइनस पाँच बटे ग्यारा, माइनस छे बटे ग्यारा, माइनस साथ बटे ग्यारा, माइनस आठ बटे ग्यारा, माइनस नो बटे ग्यारा, माइनस दस बटे ग् ठीक है अब देखिए अब हमें क्या दिखाना है इस संख्या रेखा पर माइनस दो बटे ग्यारा दर्शान है तो माइनस दो बटे ग्यारा कहा है यहां पर है तो माल लीजिए बिंदू पी जो है संख्या रेखा पर माइनस दो बटे ग्यारा को दर्शार है माल लीजिए हमने दो बटे ग्यारा को दर्शा रहा है फिर है माइनस पांच बटे ग्यारा माइनस पांच बटे ग्यारा का है यहाँ पे तो इसे आप ले लीजे बिंदु क्यो तो बिंदु क्यो जो है संख्या रेखा पर माइनस पांच बटे ग्यारा को दर्शा रहा है फिर माइनस नो बटे ग्यारा का है यहां पर यह क्या हो गया इसे माल लीजिए आप बिंदु आर माल लीजिए तो बिंदु आर जो है संख्या रेखा पर माइनस नो बटे ग्यारा को दर्शा रहा है तो बिंदु पी क्यो और आर संख्या रेखा पर क्रमशर माइनस दो बटे ग्यारा माइनस वन और कोशन टू की सोल्व किया अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक शेर एंड सब्सक्राइब थैंक यू